तो बात कर लेते हैं यहाँ से आप प्याज के ऊपर। ये तो हमने जाना कि किस मंडी के अंदर प्याज का क्या भाव देखने को मिल रहा है और आवक की कैसी देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं यहाँ से तेजी और मंदी की। तो प्याज की कीमतों में हमने देखा है कि बीते कुछ दिनों से तेजी बनती हुई नजर आ रही है। शुरुआत करेंगे तब से जून जुलाई के महीने से। उस समय जब प्याज की बुआई की जा रही थी अच्छे उत्पादन के लिए, तो इस बार प्याज का जो बुआई का रकबा है वो ज्यादा देखने को मिला है। सभी किसानों का यही कहना है था कि पिछले साल प्याज की कीमतों में किसानों को काफी अच्छा मुनाफा मिला, जिसकी वजह से किसानों ने इस साल भी प्याज की फसल लगाने की सोची और प्याज की ज्यादा बुआई करी। लेकिन अब पूरे देश में ही हर किसान ने प्याज की कीमतों में कि प्याज की कीमतों से अच्छा मुनाफा कमाने के लिए प्याज की बुआई इतनी करती कि पूरे देश में प्याज की बुआई का रकबा पिछले साल के मुकाबले इस बार ज्यादा देखने को मिला। चाहे किसी भी मंडी की बात करें या किसी भी राज्य की बात करें, चाहे वो देश की सबसे बड़ी प्याज की उत्पादक राज्य हो या फिर सबसे कम उत्पादक राज्य, सभी जगह प्याज का रकबा ज्यादा ही देखने को मिला, जिसकी वजह से उस समय तब मानसून नहीं आया था, मानसून आने वाला था, तब ये खबरें निकल के सामने आ रही थी कि प्याज का जो उत्पादन है इस बार ज्यादा रहने की उम्मीद है, क्योंकि प्याज का रकबा काफी ज्यादा बड़ा है, जिसकी वजह से प्याज का जो दाम था उस समय कम ही देखने को मिल रहा था। लेकिन मुंबई के जो प्याज किसान हैं, जो व्यापारी हैं, उन्होंने प्याज को स्टॉक करके रख लिया। उनको पता था कि आगे जाके मानसून आएगा, जिसकी वजह से प्याज की जो फसलें हैं कहीं ना कहीं खराब होती हुई नजर आ सकती हैं, जिसकी वजह से उन्होंने स्टॉक कर लिया। मुंबई के साथ साथ अन्य राज्यों के किसानों और व्यापारियों ने भी प्याज को कहीं ना कहीं स्टॉक करके रखा था, जिसकी वजह से अब उसका फायदा उनको मिलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि स्टॉक करने के बावजूद भी प्याज की जो फसल है भारी बारिश के चलते, मानसून की बेमौसमी गतिविधियां के चलते प्याज की जो फसल है बड़े पैमाने पर खराब होती हुई नजर आई। किसानों को उसका काफी ज्यादा नुकसान भी हुआ, जिसकी वजह से यही कारण है जिसकी वजह से इस समय मौजूदा वर्तमान समय में प्याज की कीमतों में इतना उछाल देखने को मिला था। लेकिन सरकार ने पहले से ही प्याज की कीमतों को काबू करने के लिए कदम उठा रखा था। इस बार, पिछली बार सरकार थोड़ा लेट हो गई थी, लेकिन इस बार सरकार ने वक्त रहते ही प्याज की कीमतों को काबू में करने के लिए कदम उठाया है और सरकार ने अपना दो लाख टन का बफर स्टॉक बनाने की बात कही थी और सरकार ने बनाया भी था। लेकिन जो बफर स्टॉक था सरकार ने थोड़ा फालतू बनाया, दो, दो लाख टन का बोला था, लेकिन दो दशमलव शून्य आठ लाख टन का बफर स्टॉक बनाया, जो कि अगस्त के आखिरी हफ्ते से बाजारों में उतारा जा रहा है। और यही कारण है कि अब प्याज की बढ़ती हुई कीमतों पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अंकुश भी लगता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन व्यापारियों को और किसानों को पूरी पूरी उम्मीद है कि प्याज की जो कीमतें हैं दिवाली तक ज्यादा ही रहेंगी और जब नई फसल आएगी, नई आवकें आएंगी मंडियों के अंदर, अब कुछ ही समय में आने वाली है नई प्याज भी, तब जाके कहीं ना कहीं प्याज की कीमतों पर थोड़ा दबाव आएगा। लेकिन इतना भी नहीं आएगा कि प्याज की कीमतें बहुत कम हो जाए या फिर किसानों को उनकी लागत ही ना निकले। प्याज की कीमतें ठीक ठाक ही रहेंगी, थोड़ा दबाव भले ही दे, देखने को मिलेगा, लेकिन इतना भी देखने को नहीं मिलेगा। और दूसरा, इस समय दिवाली तक प्याज की जो कीमतें हैं वो अच्छी ही रहेंगी। व्यापारियों से मिली जानकारी के अनुसार प्याज की कीमतें दिवाली तक ऐसी ही बनी रहने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि त्योहारी सीजन है, त्योहारी मांग भी है, अब खपत भी बढ़ जाएगी क्योंकि नवरात्रे खत्म हो चुके हैं। अब ऐसा कोई त्योहार नहीं है जहां पर प्याज की खपत ना की जाए, तो पकवानों में भी प्याज की खपत होगी और अन्य दुकानों पर भी जहां पर स्नैक्स वगैरह और प्रोसेस्ड फूड आइटम्स बनाए जाते हैं, तो उन इंडस्ट्री में प्याज की खपत अब बढ़ती भी नजर आएगी कहीं ना कहीं। तो यानी कि खपत के साथ साथ अब कीमतों में भी तेजी रहने की उम्मीद है, लेकिन तभी तक है जब तक नई प्याज की आवक मंडियों में नहीं आ जाती है। नई आवक आते ही कुछ दबाव भी देखने को जरूर मिलेगा, लेकिन तब तक प्याज की कीमतों में व्यापारी और जानकार तेजी ही बता रहे हैं। तो फिलहाल मंडियों के हाल में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।